नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। प्रस्तुत है chanakya niti के आधुनिक रूपांतरण की एक और वीडियो। chanakya niti को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे, इसलिए लाइक ज़रूर करें। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, हर मनुष्य चाहता है कि उसका जीवन खुशहाल रहे। वो सिर्फ स्वास्थ्य से नहीं बल्कि भौतिक सुखों से भी सुखी रहना चाहता है। लोग कहते हैं कि पैसा ही सब कुछ नहीं होता या फिर पैसे से ही सारी खुशहाली नहीं खरीदी जा सकती। दोस्तों, ये बात भी सच है कि सब कुछ पैसे से नहीं मिलता, लेकिन भौतिक सुखों के लिए धन की आवश्यकता होती ही है। बिना धन के जीवन जीना आसान नहीं होता। आज धन के लिए लोग रात दिन मेहनत करते हैं ताकि उनका जीवन सुचारू रूप से चल सके। दोस्तों, यदि पैसा रहेगा तभी आप अपने भौतिक सुख सुविधाओं के सामान को खरीद सकते हैं। यदि एक गरीब की बात करें तो उसके पास बस पेट पालने के लिए ही धन होता है, बाकी वो भौतिक सुख सुविधाओं से वंचित रहता है। और वहीं किसी अमीर इंसान को अगर आप देखें जिसके पास बहुत सारा धन है, उसके पास भौतिक सुख सुविधाओं के सारे सामान उपलब्ध रहते हैं। दोस्तों, chanakya niti को जीवन जीने के आधार के रूप में देखा जाता है। आचार्य Chanakya ने हमें जीवन जीने की एक सही दिशा दिखाई है। Chanakya ने हमें जिंदगी के हर पल को आदर्श और धर्म के मुताबिक जीने के लिए प्रेरित किया है। chanakya niti में इस बात का उल्लेख मिलता है कि कुछ लोगों के पास कभी भी धन नहीं टिकता, लेकिन क्यों? तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इन्हीं बातों के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। नंबर एक, दोस्तों, Chanakya जी के अनुसार यदि जीवन साथी ठीक ना हो तो आपके पास लक्ष्मी कभी नहीं टिकेंगी। दोस्तों, आपने ये कहावत तो सुनी होगी कि एक स्त्री ही पूरे घर को संवार सकती है और उजाड़ भी सकती है। जो लोग अपने जीवन साथी को धोखा देते हैं उनके पास धन कभी भी नहीं रुकता। यदि आप अपने जीवन साथी को धोखा देते हैं तो आपका जीवन और आपका घर बर्बाद हो सकता है, इसलिए कभी भी अपने पार्टनर को धोखा ना दें। नंबर दो, दोस्तों, Chanakya जी के अनुसार यदि आप लालची हैं तो कभी भी आपके पास लक्ष्मी नहीं रुकेगी। कहा जाता है लालच बुरी बला होती है। यदि आपने लालच किया तो कभी भी आप किसी भी मुसीबत में पड़ सकते हैं, इसलिए ज़्यादा लालच ना करें बल्कि धर्म का अनुसरण करें।
नंबर तीन, chanakya niti के अनुसार जिस भी इंसान के पास घमंड है उस घमंडी इंसान के पास कभी भी धन नहीं रह सकता। यदि ऐसे इंसान के पास धन है तो वो जल्द ही समाप्त हो जाएगा। इसलिए कहा जाता है ज़्यादा पैसों का घमंड इंसान को बर्बाद कर देता है। इसलिए अगर आपको भी धनवान बनना है तो सबसे पहले घमंड का त्याग करना होगा, तभी आपके पास लक्ष्मी का आगमन होगा। नंबर चार, दोस्तों chanakya niti के अनुसार जिस भी घर में मादक वस्तुओं का सेवन किया जाता है उस घर में लक्ष्मी का निवास नहीं होता, क्योंकि आपने सुना होगा कि नशा नाश कर देता है। यदि आपके अंदर भी ऐसी कोई बुरी आदत है या आप मादक पदार्थों का सेवन करते हैं तो इसे जल्द ही छोड़ दें, तभी आपके पास माँ लक्ष्मी का आगमन होगा। बहरहाल दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो से आपने क्या सीखा नीचे comment में ज़रूर बताएं। दोस्तों मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस।